अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली इंशाअल्लाह आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज हम लोग यहाँ पर आए हैं एक्चुअली गोला खाने आए, आइसक्रीम खाने आए। हम लोग खाने आए आ, गोला। आ, समर है तो आप लोगों को पता है कि बहुत अच्छा लगता है, एंजॉय करते हैं। तो पहले भी आई थी मैं महक के साथ, आज मैं आई हूँ महविश के साथ। और
सो गाइस, आप लोगों ने देखा यहाँ पर हम shaved ice खाने आए हैं क्योंकि PARIZY को बहुत पसंद है, उनको बहुत मतलब यानी कि इस तरह की चीज़ें खाने का शौक़ है। सम टाइम बोलती हैं आइसक्रीम खाने चलो, सम टाइम बोलती हैं shaved ice खाने चलो। मतलब यानी कि उनको ये शॉपिंग का भी बहुत ज़्यादा शौक़ है। हर वक्त बोलती हैं let's go shopping, let's go shopping. तो बस उन्हीं को लेकर आए थे और गर्मी भी उस दिन बहुत थी तो इसीलिए हम लोग गए थे बाहर, और ताकि हम लोग थोड़ा सा बच्चों को बाहर भी ले जाएंगे और किसी पार्क में भी ले जाएंगे और फिर बच्चों को मतलब यानी कि ये shaved ice वगैरह खिला देंगे तो अच्छा लग रहा था बहुत। साथ में इसके बाद हम लोग गए थे बर्लिंगटन और रोज़, तो वो मैं आपको सही से दिखा नहीं पाई क्योंकि MUSA तंग करने लगे थे और मतलब शॉपिंग भी साथ में करनी थी, तो इसलिए फिर मैं मतलब फोकस नहीं कर पाई इस रीज़न से। तो मैंने कहा चलो आपको ये दिखाती हूँ कि यहाँ पर हम लोग ये shaved ice मतलब किस तरह से मिलता है, इस तरह से अलग अलग स्टोर होते हैं। यहाँ पर काफ़ी मतलब इस बन है स्टोर, मतलब मैरीलैंड में, न्यूयॉर्क में कहीं कहीं होता था, मतलब यानी कि एक आध जगह पर ही देखा था मैंने, मतलब यानी कि अगर जैक्सन हाइट्स पर है तो एक ही जगह पर देखा था, जगह जगह नहीं थे। यहाँ पर मैंने काफ़ी मतलब दो तीन जगह पर देख लिए हैं ऑलरेडी और अच्छा लगता है, मज़ा आता है खाने में, स्पेशली गर्मी में बहुत अच्छा लगता है इस तरह से बाहर बैठ के खाना, इसको एंजॉय करते हैं। और क्योंकि गर्मी जैसे कि आप लोगों को मैं हमेशा बता रही होती हूँ, जस्ट मतलब टू और थ्री मंथ्स की होती है, इसके बाद फिर विंटर आ जाता है तो उसके अंदर कुछ अच्छा नहीं लगता कि बाहर जाना और इस तरह से बाहर बैठने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता बच्चों के साथ। तो वैसे भी बाहर मतलब मैंने कि विंटर में निकलना इतना ज़्यादा होता नहीं है, अगर जाते हैं तो जल्दी जल्दी जाके गाड़ी में बैठ जाते हैं, फिर वापस आकर मतलब घर में बैठ जाते हैं या शॉपिंग स्टोर में जाते हैं, मतलब इस तरह से बाहर नहीं बैठ सकते। तो क्योंकि आपने देखा सारा खुला खुला है तो इसीलिए इधर मैं आपको दिखा रही थी। आ, मतलब यानी कि बस हम लोग बाहर बैठे हैं, वेट कर रहे हैं, मैं भी लाइन में लगी हुई हूँ, हम लोगों के लिए लेकर आ रही हैं। मैं आपको अपना आउटफिट दिखाना चाह रही थी जो कि मैं सही से फोकस नहीं कर पाई हूँ इस पर भी और नहीं दिखा सकी इस पूरे वे में। आपने देखा सामने मैं भी लाइन में खड़ी हैं, इधर MUSA मैं और PARIZY बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं। अच्छा लग रहा था बहुत अच्छा, मतलब सनी डे था। आपने देखा बादल वगैरह ये आ गया है हमारा shaved ice गोला गंडा, मतलब बहुत टेस्टी है। आप लोग देख रहे हैं रेनबो कलर डलवाए थे, बहुत मतलब टेस्टी यमी यमी था। अभी भी देख के मेरा दिल चाह रहा है खाने का, तो बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत मज़ा आया था। मतलब यानी कि अगर आप मैं खाती हूँ तो मुझे मतलब लगता है कि मैं एक दो तो ले लूँ ज़रूर साथ में, क्योंकि मैं हमेशा स्मॉल साइज़ ही लेती हूँ, मुझे मीडियम या लार्ज साइज़ मुझसे फिनिश भी नहीं होता, लेकिन फिर भी दिल चाहता है देखकर खाने का। आप लोगों का भी ज़रूर दिल चाह रहा होगा, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत मज़ा आता है। काफ़ी अच्छा बनवाया था महविश ने।
जब महक के साथ गई थी मैं, वो उस टाइम पे मैं व्लॉग नहीं बना पाई थी। एक्चुअली मुझको पता नहीं थी कि हम कहाँ जा रहे हैं। जब देखा था हमने तो फिर मैंने सोचा कि चलो इस ओके नेक्स्ट टाइम फिर जाऊंगी तो बच्चों को लेके आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी यहाँ पर हम लोग गोला वगैरह किस तरह खाते हैं और किस तरह से मिलता है। इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करती हूँ ताकि आप लोग देखेंगे तो आपको ज़रूर अच्छा लगेगा कि पाकिस्तान में किस तरह खाते हैं, इंडिया बांग्लादेश में किस तरह खाते हैं और यहाँ पे किस तरह से इनके स्टोर होते हैं। बेचारी लड़की अकेले खड़े होकर काम कर रही थी और बना के दे रही थी, तो बस इस वक्त इसकी जॉब थी ये, लेकिन अच्छा लग रहा था, हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया था। होपफुली आप लोगों को भी अच्छा लग रहा हो। अच्छा लग रहा हो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। महविश का आउटफिट भी बहुत अच्छा लग रहा था, महविश भी बड़ा इंजॉय कर रही थी। आप देख सकते हैं MUSA को बहुत मज़े आ रहे हैं, अपने हाथ से ही इनको खाना बहुत पसंद है। MUSA को PARIZY को जब देखिएगा माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा। ये चेयर्स कर रहे हैं तो हम लोग मतलब यानी कि इंजॉय कर रहे थे, फुल टाइम इंजॉय था, बहुत अच्छा लग रहा था और बहुत मज़ा आ रहा था। ये MUSA को मेरे साथ शेयर करना था, उनको मेरे मतलब टेस्ट करना है कि मेरा वाला किस तरह का है और उनका वाला का टेस्ट किस तरह का है, तो वो देखना चाहते थे। मतलब यानी कि उनका ख़त्म नहीं, वो अपना सेव कर रहे थे और मेरे साथ शेयर कर रहे थे, मेरे साथ में यानी कि खाना चाहते थे। अच्छा लग रहा था, हम लोग बातें कर रहे थे साथ में। आप लोग फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा कि आपको देख के कैसा लग रहा है, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जब आप लोग मुझे कमेंट्स करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है मैं देखकर। आ, मतलब यानी कि ऐसा लगता है कि भैया मुझे पता चलता है कि आप लोगों ने देखा और आप लोगों को अच्छा लगा है, अच्छी मोटिवेशन मिल जाती है। मेरा दिल चाहता है कि आपके लिए कुछ अच्छा करूं। अगर आप लोगों को कुछ और अच्छा देखना हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आप लोग जो यहाँ के बारे में कुछ देखना चाहते हैं तो मुझे वो भी कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोगों को क्या देखना है और आपको किस तरह का मतलब चाहते हैं कि मैं आपके लिए व्लॉग बना सकती हूँ, तो मुझे और ख़ुशी होगी, क्योंकि यही चीज़ें होती हैं शेयर करने की। एक्चुअली मैंने आपको जैसे कि पहले बताया था पैंडमिक से पहले कि मैं एक्चुअली व्लॉग ही बनाती हूँ, मतलब यानी कि क्योंकि बाहर आना जाना ज़्यादा रहता है तो इस तरह से बनाती हूँ। आजकल न्यूयॉर्क जाना बहुत कम हो रहा है, मतलब ना के बराबर है, गई नहीं हूँ काफ़ी अरसे से, तो जाऊँगी तो वहाँ पे आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी। सो गाइज़ आप लोग मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरा व्लॉग कैसा लगता है, बहुत खुशी होगी मुझे देखकर। और ये आप लोग देख सकते हैं, मैं आपको साथ में पूरा दिखा रही थी कि बहुत सनी डे है, बहुत अच्छा मतलब आज का दिन था और मतलब यानी कि खूब अच्छा सूरज निकला हुआ था, समर था। उस समर का मतलब यानी कि कोई भी चीज़ आप लोग छोड़ना नहीं चाहते, मतलब आपको अगर जब भी मौका मिलता है तो आप बाहर चले जाओ। इस चीज़ को हम लोग बहुत इंजॉय करते हैं, स्पेशली मैं बहुत इंजॉय करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि जब विंटर आता है तो मुझे पता चलता है कि विंटर आ गया है, अब यानी कि घर के अंदर रहना है। अगर बाहर जाएंगे हम लोग तो बाहर जाने के बारे में मतलब सोचना पड़ेगा, पहले आप जैकेट्स पहनो और इतने स्वेटर पहनो, सॉक्स पहनो, हैट पहनो, ग्लव्स पहनो, तो इसके बाद बाहर निकलना पड़ता है। मतलब यानी कि अच्छा खासा सोचना पड़ता है बाहर निकलने के बारे में और टाइम लगता है। पहले आप गाड़ी गर्म करो फिर इसके बाद जाओ। और समर के अंदर ये चीज़ अच्छी होती है कि आप जो भी पहन के बैठे हैं इस आप बाहर चले जाते हैं जल्दी से और आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ता। और विंटर में बाहर जाने के लिए आपको दस बार सोचना पड़ता है, सोचते हैं कि चलो ना ही जाएँ तो बेहतर है कि अभी जाकर मतलब इतना आ, सर्दी के अंदर बाहर निकलेंगे जाएंगे। फिर फिर भी आदत हो चुकी है क्योंकि जस्ट पार्ट ऑफ लाइफ। यहाँ पर तो आपको रहकर आपको इस तरह से यानी कि देखना ही पड़ते हैं वेदर सारे। इधर ही मैं भी आ गई थी गाड़ी लेकर और PARIZY को जाना नहीं था, PARIZY को यहाँ पर रुकना था। हंड्रेड मिनट्स कह रही थी वो और हम लोग वेट करते हैं। हमने कहा हंड्रेड मिनट आप वेट करें, हम लोग जा रहे हैं। उनको एक्चुअली अभी नहीं जाना था, यहाँ पर बैठ के उनको बहुत अच्छा लग रहा था। तो हमने उनको ज़बरदस्ती मतलब यानी कि फोर्सली ही हमने उनको बोला कि चलें अब चलते हैं। और हमको जाना था, जैसा कि मैंने बताया बर्लिंगटन जाना था और रोज़ जाना था। तो मैं महविश को बता रही थी कि वो गाड़ी लेकर आई हैं तो हम लोग दूसरे रास्ते से भी जा सकते हैं, वो दूसरी तरफ से लेकर आ गई थी साथ में। और मैं PARIZY को ज़बरदस्ती लेके जा रही थी। मैंने कहा कि बस अब चलो वापस, ताकि उनको यहाँ से बिल्कुल भी जाने का मूड नहीं था। उनको एक और गोला चाहिए था, इनको अपना यानी कि वो लेकर आई हैं दूसरा साथ में ही, आप लोग देख सकते हैं। मतलब यानी कि उनको बहुत अच्छा लग रहा था। बहुत अच्छा लगने का मतलब ये नहीं है कि बस आप सारा दिन के लिए यहाँ बैठ जाएं, मतलब यानी कि आपके और भी काम थे, जाना था। बच्चों को तो आपको पता ही है कि बच्चे इस तरह से करते हैं। खैर मुझे तो बहुत अच्छा लगा। आप लोग बताइए फ्रेंड्स कि आप लोगों को देखकर कैसा लगा। होपफुली आप लोगों को अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या अच्छा लगा, आपको गोला देखकर कैसा लगा। आपका भी दिल चाह रहा होगा ज़रूर खाने का, क्योंकि जैसा मुझे देखकर अभी दिल चाह रहा है, मैं आप लोगों से बात कर रही हूँ और मेरा साथ में दिल भी चाह रहा है खाने के लिए। ये हम लोग बर्लिंगटन आ गए थे, आप लोग देख सकते हैं। मैं MUSA को दिखा रही थी, ये MUSA ने आपके अपने फेस के ऊपर मास्क लगाया हुआ है, माशाल्लाह से कितने प्यारे लग रहे हैं। उन्होंने एक्चुअली कह कर लगवाया था मास्क, के सब लगा कर जा रहे हैं तो हम भी लगाएंगे, तो इसीलिए उनके बच्चों के भी यहाँ पे हम लोगों ने ले लिए थे मास्क ऑलरेडी। तो मतलब अब कहीं जाते हैं, किसी स्टोर में जाते हैं शॉपिंग के लिए, तो जब बच्चों की फेस ज़रूर कवर करते हैं। मास्क को आप वैक्सीन समझ के यूज़ कीजिए, मतलब यानी कि और कोई आपके पास चॉइस नहीं है। अगर आपके पास मास्क है तो आप इसको मतलब आपको यूज़ करना चाहिए अपने लिए भी और अपने बच्चों के लिए भी। एहतियात बहुत ज़रूरी है, इसलिए बच्चे तो बच्चे होते हैं, सम टाइम मान लेते हैं, सम टाइम नहीं मानते, लेकिन आपको करना पड़ती है एहतियात। थोड़ा सा लोगों के साथ डिस्टेंस रखना पड़ता है। आप लोग देखते होंगे मेरी हर वीडियो में कि मतलब यानी कि यहाँ पे सोशल डिस्टेंस किस तरह से है, कोई भी एक दूसरे के करीब नहीं खड़ा होता, हर कोई एक दूसरे से छः फीट का फासला रखता है। हम लोग बस जा रहे थे बर्लिंगटन में, इसके बाद मतलब यानी कि हम लोग रोज़ गए थे और वो मैं आपको सही से दिखा नहीं पाई, यहाँ की भी शॉपिंग आपको सही से नहीं दिखा पाई। ये आप देख सकते हैं कि MUSA इसकी महविश की गोद में है और PARIZY मेरे साथ थी।
सो गाइस आप लोगों ने देखा अभी हम लोग बाहर गए थे, बाहर जाकर हमने shaved ice मतलब गोला गंडा खाया है और बहुत अच्छा लगा, इतना मज़ा आया। होपफुली आप लोगों को भी अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।